baingan ki sabji जब बनाएंगे ऐसे तो बिना खाए कोई कैसे रह पाएगा। जिन्हें baingan नहीं पसंद वो भी मांग मांग के खाएंगे और सब चट कर जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। baingan की tasty sabji बनाने के लिए सबसे पहले हम baingan को अच्छे से धोकर साफ कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें पतले लंबे वाले baingan होते हैं ना, उन्हें लेना है। अब क्या करेंगे कि इसके डंठल को हम काट कर हटा लेंगे। तो पूरा डंठल हमें नहीं काटना है, थोड़ा सा काटेंगे और लगा रहने देंगे इसमें। अब baingan को हम इस तरीके से बीच से दो भाग में काट लेंगे। ये देखिए baingan बहुत ही अच्छे हैं, बिल्कुल भी कीड़े नहीं हैं इसमें। अब हम क्या करेंगे कि baingan को इस तरीके से हमें चार भाग में काट लेना है। baingan को हमें यहाँ काट काट कर अलग नहीं करना, डंठल के साथ इसे लगे रहने देंगे। baingan मैंने यहाँ पर 400 ग्राम लिए हैं। इसी तरीके से सारे baingan को हम चार भाग में काट कर रख लेंगे। और इस सब्जी को बनाने के लिए ना आप इसी तरीके का baingan लें, लंबे पतले वाले होते हैं ना, यही baingan आपको लेना है। बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है। तो सारे baingan को हम काट कर रख लेंगे। baingan काटने के बाद काले पड़ने लगते हैं, तो अब हमें क्या करना है कि जल्दी से एक कटोरी में एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालकर इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इन मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि कटे हुए baingan लेंगे जो हमने काट के रखे थे, और baingan में इन सूखे मसालों को अच्छी तरीके से हम लगा लेंगे। इससे क्या होगा कि baingan काले भी नहीं पड़ेंगे। और जब इन सूखे मसालों को आप इस तरीके से कटे हुए baingan में लगाते हैं ना, तो क्या होता है कि इन मसालों का टेस्ट baingan के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से चला जाता है और सब्जी हमारी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो सारे baingan में हम इसी तरीके से इन मसालों को, सूखे मसालों को लगा लेंगे। सारे baingan में मसाले मैंने अच्छे तरीके से लगा लिया है। अब जो मसाले प्लेट में गिर गए हैं तो उन्हें उठाकर हम कटोरी में रख लेंगे फिर से। अब हम कढ़ाई या फ्राई पैन में यहाँ पर दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम एक एक करके baingan डाल देंगे। जिन baingan में हमने मसाले लगाए हैं ना, उन्हें डाल देंगे। तो एक बार में जितना आए उतना हमें डाल लेना है। सारे baingan मैंने एक ही बार में डाल दिए। baingan डालने के बाद अब हम तेल को इस तरीके से चारों तरफ फैला देंगे। इससे क्या होगा कि जो तेल है वो सारे baingan में अच्छे तरीके से लग जाएगा, क्योंकि तेल यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। इस टाइम पर हमें गैस का फ्लेम एकदम लो मीडियम रखना है। लो मीडियम फ्लेम पर ही हम baingan को सेकेंगे। डेढ़ से दो मिनट के बाद हम baingan को पलट लेंगे। baingan जब इस तरीके से सॉफ्ट हो जाए ना, तब इन्हें हमें पलट लेना है। ये देखिए, तो पलटने के बाद दूसरे साइड भी इन्हें हमें डेढ़ से दो मिनट सेक लेना है।
baingan बहुत ही कम तेल में अच्छे से सिक जाते हैं और इतने तेल में ही हमारी पूरी सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी, इससे भी कम तेल लगेगा। क्योंकि baingan बहुत जल्दी पक जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं और ये तेल भी ज़्यादा नहीं सोखते। तो ये देखिए baingan अच्छे से पक चुके हैं। अब हम baingan को इस तरीके से एक एक करके निकाल लेंगे। इस तरीके से निकालेंगे तो जो एक्स्ट्रा ऑयल baingan में है वो फ्राई पैन में ही अच्छे से निकल जाएगा। तो ये देखिए इतना तेल अभी भी बचा हुआ है। तो बहुत ज़्यादा तेल baingan को हमें भूनने में नहीं लगा, सारे baingan हमने भून के निकाल लिए हैं। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि सरसों लेंगे। तो ये पीली वाली सरसों है ना, वो लेना है। दो चम्मच मिक्सर जार में डाल देंगे और जो बचे हुए सूखे मसाले थे, हल्दी, लाल मिर्च और धनिया, उसे हम इसी जार में डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए सरसों कितने अच्छे से पिस चुका है। ये देखिए, तो बस सरसों पीसने के बाद अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर, प्याज लिए हैं और दो हरी मिर्च ली है। अब हम प्याज को इस तरीके से रफली चॉप कर लेंगे, दोनों प्याज को। रफली प्याज को चॉप करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर टमाटर लेंगे और दोनों टमाटर को भी यहाँ पर हमें रफली चॉप कर लेना है, मोटे मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इसके बाद दो हरी मिर्च लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे कि उसी सरसों के जार में हम डाल देंगे एक साथ और इसे अच्छे से पीस लेंगे। अगर आप सरसों के साथ पहले ही इन सारी चीज़ों को पीसते ना तो सरसों अच्छे से नहीं पीसते या फिर इन्हें पीसने में ज़्यादा टाइम लगता है। इस तरीके से पीसेंगे तो ये देखिए सरसों और बाकी सारी चीज़ें अच्छे से पिस जाती है। तो अब मैंने यहाँ पर वही वाला फ्राई पैन लिया और तेल को मैंने यहाँ पर निकाल लिया थोड़ा सा और इसमें अब हम आधी छोटी चम्मच जीरा और सरसों डाल देंगे, एक तेज पत्ता डाल देंगे। ये सारी चीज़ें अच्छे से तरक जाए तब इसमें हम पीसी हुई सारी चीज़ें डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पर दो छोटी चम्मच मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। ये तीखे कम होते हैं, कलर इनसे अच्छा आता है। तो इसे हम चलाकर अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और तीखा आपको जैसा पसंद हो ना उस हिसाब से डालें। आप चाहे तो ये सब्जी सिर्फ हरी मिर्च में भी बना सकते हैं। अब इसमें दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। धनिया पाउडर डालने के बाद इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालकर इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें दो से तीन चम्मच हम पानी डाल देंगे। पानी डालने से क्या होगा कि मसाले पतले हो जाएंगे। इससे इन्हें पकाने में थोड़ा समय लगेगा और मसालों को हम अच्छे से भून भी लेंगे। तो पानी डालने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें यहाँ पर एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इस पेस्ट को इन मसालों के साथ अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इन्हें हमें अच्छे से भून लेना है। तो मसालों को यहाँ पर जितने अच्छे से हम पकाते हुए भूनेंगे ना, सब्जी का स्वाद उतना ही अच्छा आएगा। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इन्हें हम थोड़ी देर ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे बिना ढके।
थोड़ी देर के बाद इन्हें हम फिर से इस तरीके से चला लेंगे। तो इसी तरीके से इन्हें हमें पकाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए मसाले के ऊपर तेल आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला, इसलिए आपको तेल बहुत ज़्यादा नहीं दिखेगा। और मसालों को यहाँ पर अच्छे से पकाते हुए भूनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मसालों को आप जितने अच्छे से पकाते हुए भूनेंगे ना, सब्जी का स्वाद इतना ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए मसाले अब अच्छे से भून गए हैं, तो इसमें अब हम पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी आपको जैसी रखनी हो ना, उसी हिसाब से पानी डालें। तो पानी डालने के बाद अब हम यहाँ पर आधी छोटी चम्मच Garam Masala डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। नमक मैं यहाँ पर कम डाल रही हूँ क्योंकि नमक मैंने सरसों के साथ भी डालकर पहले पीसा था। अब ग्रेवी को अच्छे से ढककर इसमें दो मिनट उबाल आने देंगे। इससे क्या होगा कि मसाले और ग्रेवी आपस में अच्छे से घुल मिल जाएंगे। दो मिनट के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें भुने हुए सारे baingan को हम एक एक करके इस तरीके से डाल देंगे। डालने के बाद इसे हमें अच्छे से कवर करके सिर्फ दो से तीन मिनट पकाना है मीडियम फ्लेम पर, क्योंकि baingan तो पहले से ही पके हुए हैं, तो बस मसाले और ग्रेवी का टेस्ट baingan के अंदर अच्छे से चला जाए उतना ही हमें पकाना है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे सब्जी अच्छे से बन गई है और ग्रेवी भी काफ़ी थिक दिख रही है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे 10 मिनट के लिए फिर से कवर कर दें। ये देखिए 10 मिनट के बाद देखिए सब्जी की क्या रंगत है और सब्जी देखने में कितनी टेस्टी लग रही है। इस सब्जी को आप रोटी, चावल, पूरी, पराठा किसी के भी साथ खाएंगे ना, बहुत टेस्टी लगती है। खासकर आप इसे चावल के साथ ज़रूर खाकर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। और इसकी ग्रेवी देखिए कि कितनी अच्छी बनी है। तो सब्जी देख के ही टेस्टी लग रही है ना, तो, तो फिर देर किस बात की, आप भी बनाएं, खाएं, इंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।